जय Hind and very good morning to all of you दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? चलिए तो आज है सैटरडे और आपको पता है हर एक शनिवार, हर एक सैटरडे को हम डिस्कस करते हैं weekly current affairs, जो भी हमने सप्ताह में पढ़ा है वो हम डिस्कस करते हैं। दोस्तों उससे पहले आपको पता होगा कल हमने कुछ आपको होमवर्क भी दिया था, उस होमवर्क पर भी हम स्टार्टिंग में चर्चा करेंगे। तो ये मेरी वॉइस यदि क्लियर हो तो एक बार सभी लोग कॉमेंट करके दोस्तों फटाफट बता दीजिएगा यस सर सारी चीजें क्लियर हैं, और अपनी अटेंडेंस भी जय हिंद के माध्यम से लगा दें। और वो कहते हैं ना कि विद्यार्थियों के लिए पढ़ाई जो है वो एक तप है, ये तप ही तो है दोस्तों, एक तपस्या ही तो है जो आप सभी कर रहे हैं, क्योंकि आपको पता है इसका फल बहुत बेहतर मिलेगा, क्योंकि जो फल है वो भविष्य में मिलेगा, लेकिन उसके लिए अभी तो आपको तपना होगा। और जिस हिसाब से आप पढ़ाई करोगे, जिस हिसाब से आपका डेडिकेशन होगा, उसी हिसाब से आपको फल मिलेगा, रिजल्ट मिलेगा। चलिए दोस्तों शुभारंभ करते हैं आज की क्लासेस में, जिसमें हम weekly current affairs डिस्कस करने वाले हैं। टेलीग्राम चैनल से आप MP Exams Wallah जुड़ सकते हैं, बहुत सारे नोट्स टेलीग्राम में डेली बेस पे आपको यहाँ पर मिलते रहते हैं। चलिए तो दोस्तों सबसे पहले मैंने कुछ क्वेश्चन आपको होमवर्क में दिया था, पहले यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। चलिए जो स्टूडेंट यहाँ पर उपस्थित एक बार नाम रिपीट कर लेता हूँ, वसुधा, यशस्वी, दीपशिखा, रानी सिंह, दिवाकर, दीपराज, किरण, प्रतिमा, मोहित। चलिए तो पहला क्वेश्चन दोस्तों जो मैंने होमवर्क में दिया था कि मध्य प्रदेश की पहली महिला मुख्य सचिव जिनका निधन हो गया है, इनका संबंध हमें किस मुख्यमंत्री के कार्यकाल से देखने को मिलता है? ये पहला क्वेश्चन था, आपको याद होगा कल मैंने ये पहला क्वेश्चन आपको यहाँ पर दिया था, याद आ रहा है कि नहीं याद आ, आ रहा? चलिए तो दोस्तों आप सभी को जानकारी होगी जब हम बात करते हैं 1991 से 1993 की, तो उस दौरान आपकी पहली महिला सचिव है ना, प्रथम महिला सचिव के तौर पे किनका नाम आता है दोस्तों? तो याद रखिएगा नाम यहां पर आ जाता है निर्मला बुच का। किनका नाम आ जाता है? निर्मला बुच का। याद रखिएगा, आप सभी को जानकारी भी होगी। और इनका हाल ही में निधन हो गया दोस्तों। और जब हम 1991-92 की बात करते हैं तो उस समय मुख्यमंत्री मध्य प्रदेश के कौन थे दोस्तों? तो यहां पर नाम किसका आएगा? सुंदरलाल पटवा जी का। जबकि दोस्तों यदि मैं वर्तमान, ठीक है, वर्तमान बात करूं कि वर्तमान महिला आपकी सचिव कौन है, ठीक है, मध्य प्रदेश है ना स्टेट की सचिव कौन है, तो नाम किसका आएगा? वीरा राणा का। आपने सुना होगा, आपको जानकारी भी होगी, इनको अतिरिक्त प्रभार दिया गया, इनका नाम क्या हो जाएगा? वीरा राणा। तो ये डेटा भी आप यहाँ पर याद रखिएगा, इकबाल सिंह बैंस को इन्होंने रिप्लेस किया हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन जो मैंने दूसरा होमवर्क में दिया था कि जगन्नाथ मेला किस जिले में आयोजित किया जाता है? ग्वालियर है, उज्जैन है, होशंगाबाद है और हरसिंहपुर है, नरसिंहपुर है। दोस्तों आप सभी को जानकारी होगी जब हम यहाँ पर बात करते हैं दोस्तों जगन्नाथ मेला की बात करते हैं तो जगन्नाथ मेला के अंतर्गत दोस्तों है ना, यहाँ पर कहाँ पर इसका प्रदर्शन किया जाता है, कहाँ पर इसका मेला लगता है? विकल्प आपके सामने, सभी लोग दोस्तों यहाँ पर आंसर दीजिएगा। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, जब जगन्नाथ मेला की बात करते हैं तो ये ग्वालियर में कुलैथ है ना, गाँव का नाम क्या होगा? कुलैथ। तो कुलैथ ग्वालियर में दोस्तों ये मेले का आयोजन किया जाता है। आप सभी को पता होगा जैसे जगन्नाथ यात्रा जो है, जगन्नाथ रथ यात्रा, ठीक है, ये कहां पर निकाली जाती है? तो इसमें नाम किसका आएगा भैया? जगन्नाथपुरी। कहां पर है पुरी? तो आंसर हो जाएगा उड़ीसा, ठीक है, उड़ीसा। तो यहां पर दोस्तों बात करेंगे तो आंसर क्या हो जाएगा? ग्वालियर। और ग्वालियर में कुलैथ है ना, ग्वालियर में कुलैथ, जहां पर जगन्नाथ मेले का आयोजन किया जाता है। अगला क्वेश्चन मैंने आपको होमवर्क में दिया था कि भारत का पहला साउंड प्रूफ हाईवे मध्य प्रदेश के किस जिले में बनाया गया है, जहां पर एनिमल के लिए दोस्तों है ना, यहां पर है ना एनिमल के लिए गुजरने के लिए रास्ता बनाया गया है। इसके अलावा यहां पर दोस्तों पर्टिकुलर जो फ्लाईओवर है उसके नीचे कोई भी आवाज नहीं आएगी, कोई भी साउंड नहीं आएगा, जिससे जो एनिमल है, जो जानवर है वो डिस्टर्ब ना हो, है ना। तो यदि मैं यहां पर बात करूंगा तो ये मध्य प्रदेश के किस जिले में बनाया गया, ऑप्शन आपके सामने है, सिवनी है, सतना है, कटनी है और सीधी है। चलिए सभी ने आंसर दोस्तों यहाँ पर सिवनी दिया हुआ है। और जब सिवनी की हम बात करते हैं तो सिवनी में दोस्तों 29 किलोमीटर के रेंज में देखने को यहाँ पर मिलता है, जिसके अंतर्गत दोस्तों जो पेंच राष्ट्रीय उद्यान है, पेंच राष्ट्रीय है ना नेशनल जो पार्क है, उसके अंतर्गत दोस्तों ये कुछ क्षेत्र बफर जोन भी इसका यहाँ पर दिखाई देता है। तो ये कहाँ पर दोस्तों, तो ये भारत का पहला है, कहाँ पर है? तो आंसर होगा सिवनी। जिन्होंने आंसर यहाँ पर सिवनी दिया है उनका जवाब बिल्कुल सही है। पेंच टाइगर रिजर्व के अंतर्गत भी आपका कुछ क्षेत्र यहाँ पर देखने को मिल जाता है। चलिए भैया सभी ने आंसर बिल्कुल सही दिया, दीपशिखा, आरजे बंसल, ठीक है, घनश्याम। चलिए अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस शहर की चेतना जोशी तिवारी जिन्होंने मिसेज इंडिया 2023 का खिताब जीता है? पहले हम वो क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं जो मैंने आपको होमवर्क में दिए थे, जैसे ही ये कंप्लीट होंगे हम weekly current affairs की तरफ दोस्तों मूव कर जाएंगे। तो दोस्तों यदि मैं यहाँ पर चेतना जोशी तिवारी की बात करता हूं तो इनका संबंध हमें मध्य प्रदेश के किस जिले में देखने को मिलता है? चलिए राइडर, आरजे बंसल, मोहे, संजना, प्रज्ञा, चिंटी, वसुधा, इन सभी ने जो जवाब दिया है दोस्तों बिल्कुल सही जवाब है। यहां पर आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अर्थात इंदौर। ये आपकी इंदौर से बिलोंग करती, नाम क्या है इनका? चेतना जोशी। वेरी गुड, बिल्कुल सही आंसर है। चलिए इसके अलावा दोस्तों हम बात करें ऑल इंडिया टाइगर रिपोर्ट 2023 के अनुसार मध्य प्रदेश में कितने टाइगर हैं? तो मध्य प्रदेश में कुल बाघों की संख्या दोस्तों कितनी? 785। कितनी है? 785। बात समझ में आ रही है? तो जिन्होंने इस क्वेश्चन का आंसर टाइगर सेंसस के अंतर्गत दोस्तों 85 दिया था, वो जवाब इनका बिल्कुल सही है। जबकि टोटल भारत में बाघ कितने, तो याद रखना दोस्तों आंकड़ा 3682, ये हमारे भारत में टोटल टाइगर है। भारत में टोटल टाइगर कितने हैं, तो 3682, जबकि इससे पहले ये डेटा हमें 3167 का मिलता है और उससे पहले भी बात करें तो ये आंकड़ा हमें 2967 का देखने को मिल जाता है। 2967 ये 2018 की जो टाइगर रिपोर्ट आई थी उसके अकॉर्डिंग हमें देखने को आंकड़ा मिलता है, जिसमें दोस्तों हमारे मध्य प्रदेश तब भी अव्वल था और अभी भी मध्य प्रदेश ही अव्वल है। सबसे ज्यादा मध्य प्रदेश में ही टाइगर हमें देखने को मिलते हैं। मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा तेंदुए, तेंदुओं की बात करें, तेंदुआ भी सबसे ज्यादा कहां पर है भैया, मध्य प्रदेश में। कितने हैं टोटल लेपर्ड मध्य प्रदेश में, कुल कितने तेंदुए हैं, तो एक बार मुझे बताना। जबकि इंडिया की बात करें तो भारत में 12,852, तो भारत में टोटल तेंदुए कितने हैं, 12,852। लेकिन मैं तेंदुए की बात करूं दोस्तों तो यहां पर मध्य प्रदेश में कितने, चलिए गलत जवाब है, अभी तक सही आंसर नहीं आया। नवीन फटाफट आंसर देना कि मध्य प्रदेश में दोस्तों तेंदुओं की संख्या कितनी है। गलत जवाब, गलत जवाब। 3682 तो ओवरऑल भैया टाइगर हैं, आप बोल रहे हो कि 3682 तेंदुए मध्य प्रदेश में। चलिए फटाफट आंसर देना, जो लोग लेट आए बिल्कुल उनको एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा क्लास में। चलिए फटाफट आंसर दीजिएगा। याद करो, कई बार मैंने क्लास में आपको ये आंकड़े बताए हैं, कई बार याद भी करवाया है, इसका मतलब रेगुलरिटी मेंटेन नहीं कर रहे हैं। चलिए एक आंसर आया 3421, 3421, वेरी गुड। चलिए दोस्तों यदि मैं अगले क्वेश्चन की बात करूं जो मैंने आपको होमवर्क में दिया था कि ऑस्कर 2024 के लिए भारत की ऑफिशियली एंट्री के रूप में किस फिल्म को नामित किया गया है, तो इसमें नाम आता है 2018 एवरीवन is a hero, जो कि बाढ़ से संबंधित आपको एक मूवी यहां पर देखने को मिलती है, जो कि दोस्तों ऑस्कर के लिए नॉमिनेट हो गई है। दिवाकर, चिंटी, संध्या, यशस्वी, रानी, इन सभी ने इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब दिया है। और अगला क्वेश्चन मैं दोस्तों मैंने आपको होमवर्क में दिया था कि भारत के बाहर भीमराव अंबेडकर जी की सबसे बड़ी जो प्रतिमा है इसका अनावरण किस देश में किया गया है। तो आपको जानकारी होगी दोस्तों, हम यहाँ पर मैरीलैंड की बात करते हैं। किसकी बात करते हैं? मैरीलैंड की बात करते हैं, जहां पर भीमराव अंबेडकर जी की प्रतिमा को दोस्तों स्थापित किया गया है, जिसको नाम दिया गया है स्टेचू ऑफ इक्वेलिटी। क्या नाम दिया गया? स्टेचू ऑफ इक्वेलिटी यहां पर नाम दिया गया है, जिसको मूर्तिकार राम सुतार के द्वारा बनाया गया है। चलिए बिल्कुल सही आंसर है यहाँ पर, सभी ने आंसर यूएसए दिया है, मनीष, मानवेंद्र, दीपशिखा, आरजे बंसल। चलिए तो सभी लोगों ने आंसर यहाँ पर फिलहाल सही दिया है। और अगला क्वेश्चन मैंने होमवर्क में दिया था, मालदीव के निर्वाचित राष्ट्रपति कौन बन गए हैं, जिसमें नाम किसका आता है दोस्तों? मोहम्मद मुइज्जू का नाम आता है, जो कि दोस्तों मालदीव के नए राष्ट्रपति बने। क्या सभी ने आंसर ये सही दिया था? मैं भी नाम भी रिपीट करूंगा कि किन्होंने आंसर फिलहाल कल के सेशन में बिल्कुल सही जवाब दिए हुए थे। और अगला क्वेश्चन मैंने आपको दिया था कि भारत का पहला सोलर रूफ साइकिलिंग ट्रैक, जिसमें अंतर्गत दोस्तों आप देख पा रहे हैं ये सोलर रूफ साइकिलिंग ट्रैक आपके सामने दिखाई दे रहा है, और ये किस शहर में दोस्तों आपको देखने को मिलेगा, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? तो मैक्सिमम स्टूडेंट ने यहाँ पर हैदराबाद ही आंसर दिया है। उनका कहना है कि सर इस क्वेश्चन का आंसर हैदराबाद होगा, और ये मैंने ऑलरेडी क्लास में क्वेश्चन करवाया था। आप जो लोग उपस्थित होते हैं, क्लास रेगुलर आते हैं, उनको इसकी जानकारी होगी। तो मध्य प्रदेश की बात नहीं करना, हमें ओवरऑल फिलहाल इंडिया की बात करना है। तो यहाँ पर दोस्तों फिलहाल सोलर रूफ जो साइकिलिंग ट्रैक है वो हैदराबाद में ही देखने को मिल जाता है। और देश का पहला सिल्क टेक जो पार्क है इसका शुभारंभ दोस्तों कहां पर किया गया? मध्य प्रदेश में। भोपाल है, पचमढ़ी है, चित्रकूट है और नीमच है। बताओ भैया फटाफट मध्य प्रदेश वालों, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? देश का पहला सिल्क टेक जो पार्क है ये कहां पर देखने को मिलता है? गलत जवाब मत दिया करो, है ना। ये क्वेश्चन वही है जो मैंने ऑलरेडी क्लास में पढ़ाए थे, बस होमवर्क में रिवीजन में उनको ऐड कर देता हूं, तो आप लोग ये भूल जाते हैं, डेटा भूल जाते हैं। थोड़ा सोच समझ के जवाब देना कि पचमढ़ी होगा कि भोपाल होगा। ये सारे क्वेश्चन ऑलरेडी वो वही हैं जो मैंने ऑलरेडी क्लास में करवाए हैं, कुछ नए क्वेश्चन नहीं है, ठीक है। बस इनको मैंने होमवर्क में बार-बार दोस्तों यहाँ पर डेटा ऐड कर देता हूं, जिससे आपको आंसर यहाँ पर सटीक तरीके से आप लोग यहाँ पर टिक कर पाए। चलिए आंसर यहाँ पर मैक्सिमम स्टूडेंट ने जो दिया है वो पचमढ़ी ही दिया है कि सर इस क्वेश्चन का आंसर पचमढ़ी होगा। और अब मैं नाम देख लेता हूं जिन्होंने सबसे पहले और सबसे सही आंसर कल की क्लास में होमवर्क में दिया था। फिर हम दोस्तों यहाँ पर weekly current affairs का रिवीजन स्टार्ट भी कर देंगे। तो अभी मुझे ये बताना टोटल कितने क्वेश्चन थे। तो टोटल क्वेश्चन हमारे सामने यहाँ पर तो देखने को मिल रहे हैं दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस। इन दस क्वेश्चन में आपके कितने आंसर सही निकले, एक बार सभी लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा। कितने स्टूडेंट हैं जिनके दस में से दस क्वेश्चन सही निकले थे, एक बार कमेंट करके बताओ। अपना आप, अपने आप को स्कोर दो कि दस में कितने क्वेश्चन उन स्टूडेंट के सही हैं जो आज आप सभी ने आंसर यहां पर दोस्तों दिए हुए। ईमानदारी से आंसर देना, ठीक है, कोई भी चीटिंग यहां पर नहीं करेगा। और जब मैं कल की क्लास की बात करूंगा दोस्तों, तो कल यहां पर जो सबसे फास्ट आंसर मेरे पास आए थे, जिन्होंने आंसर दिए थे कल, मैं उनके नाम रिपीट कर देता हूं। दिवाकर गुप्ता ने आंसर दिया था और इनके सारे आंसर फिलहाल मुझे यहाँ पर सही दिख रहे हैं, ठीक है, शायद हाँ। इसके बाद में यहाँ पर दोस्तों अगला नाम चिंटी का आता है। इसके अलावा कृतिका पाटीदार और यहाँ पर मोहित विश्वकर्मा ने आंसर दिया था, श्रेया सिंह है, श्रेया सिंह के बाद में कल्पना जैन है, निशा चौहान है और शिवम तोमर है, जिन्होंने आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही दिए थे। कल के सेशन में कल काफी फास्ट आंसर दिए थे। चलिए दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ और अब हम स्टार्ट कर रहे हैं अपना weekly current affairs का रिवीजन जो हमने मंडे से फ्राइडे पढ़ा है। तो उसके अंतर्गत पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा कि मेजर ध्यानचंद जो खेल रत्न पुरस्कार है 2023, इससे कितने लोगों को सम्मानित किया गया है? विकल्प है दो है, तीन है, चार है और पांच है। तो भैया यहां पर बैडमिंटन की जोड़ी का नाम आता है और उसके अंतर्गत नाम कितने हो जाएंगे? टोटल दो लोगों को मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, जिसमें दोस्तों सात्विक साईराज रेड्डी का नाम आता है। दूसरा दोस्तों यहां पर नाम किसका आ जाएगा? तो चिराग शेट्टी का नाम आ जाएगा, सात्विक साईराज रेड्डी का नाम आ जाएगा, जिनको इस साल मेजर ध्यानचंद खेल रत्न से सम्मानित किया जाएगा। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार हमारे भारत का सर्वोच्च खेल पुरस्कार है, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में हुई थी और इसके अंतर्गत 25 लाख रुपए की दोस्तों धनराशि प्रदान की जाती है। जबकि हम क्रिकेटर की बात करते हैं तो क्रिकेटर में दोस्तों हमारा मोहम्मद शमी का नाम आता है और पैरा तीरंदाज में नाम आता है शीतल देवी का, जिनको इस साल अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। इसके अलावा दोस्तों अर्जुन पुरस्कार कितने लोगों को प्रदान किया गया है? तो अर्जुन पुरस्कार 26, कुल 26 लोगों को प्रदान किया जाएगा, जिसके अंतर्गत यदि हम बात करें तो ओजस प्रवीण देवताले जिनका संबंध तीरंदाजी से है, अदिति स्वामी तीरंदाजी से है, श्रीशंकर एथलेटिक्स से है, पारुल चौधरी का संबंध एथलेटिक्स से मिलता है। इसके अलावा दोस्तों आर वैशाली बहुत इंपॉर्टेंट नाम है, शतरंज से, मोहम्मद शमी क्रिकेट से हैं, अनुज अग्रवाल दोस्तों ये घुड़सवारी से देखने को मिलते हैं, दिव्यकृति सिंह भी आपका जो संबंध है घुड़सवारी ड्रेसेस से मिलता है। इसके अलावा दोस्तों हम बात करें काफी इंपॉर्टेंट नाम है सुशीला चानू, क्योंकि इनका संबंध हमें मध्य प्रदेश में देखने को मिल जाता है, हॉकी से देखने को मिल जाता है। और आप सभी के जानकारी के लिए मैं आपको बता दूं कि मध्य प्रदेश के तीन खिलाड़ियों को इस साल अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा, जबकि एक खिलाड़ी दोस्तों प्रशिक्षक है जिनको द्रोणाचार्य पुरस्कार सम्मानित किया जाएगा, जो कि मध्य प्रदेश से बिलोंग करते हैं। केवल और केवल जो हाईलाइट में डिस्कस कर रहा हूं केवल उनके नाम। रितु नेगी का नाम कबड्डी से आता है, पवन कुमार का नाम कबड्डी से आता है। इसके अलावा ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर ये भी मध्य प्रदेश से हैं, शूटिंग से बिलोंग करते हैं। इसके बाद दोस्तों हरिंदर पाल सिंह का नाम स्क्वैश से देखने को मिल जाता है। अंतिम पंघाल का नाम भी दोस्तों यहां पर रेसलिंग से देखने को मिल जाता है। इसके अलावा आपके लिए यह बहुत नाम इंपॉर्टेंट है शीतल देवी का, याद रखना, जिनकी आप नीचे फोटो भी देख पा रहे हैं, ये पैरा आर्चरी खिलाड़ी के तौर पे जानी जाती है, इंपॉर्टेंट नाम है। इसके अलावा प्राची यादव की बात करें दोस्तों, ये भी नाम इंपॉर्टेंट है, पैरा कैनोइंग खिलाड़ी के तौर पे इनका नाम मध्य प्रदेश से देखने को मिल जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों आप सभी के सामने ये रहा कि राष्ट्रीय स्तर के खेल पुरस्कार जो कि अर्जुन पुरस्कार है, ये मध्य प्रदेश के कितने खिलाड़ियों को सम्मानित किया जाएगा?
अर्जुन पुरस्कार से मध्य प्रदेश के कुल कितने खिलाड़ियों को सम्मानित किया जाएगा? तो मैंने आपको पहले ही बता दिया अर्जुन पुरस्कार में कितने नंबर आ जाएंगे, तीन आ जाएंगे, जबकि एक हमारा द्रोणाचार्य पुरस्कार मध्य प्रदेश से देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों यहां पर यदि मैं खेल प्रशिक्षक की बात करूंगा तो खेल प्रशिक्षक में द्रोणाचार्य पुरस्कार मध्य प्रदेश के किस खेल प्रशिक्षक को प्रदान किया जाएगा? शिवेंद्र सिंह है, लोकेन्द्र सिंह है, रामलखन शर्मा है और हेमंत कुमार का नाम देखने को मिलता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा भैया? शिवेंद्र सिंह, है ना। शिवेंद्र सिंह जो है ये हॉकी कोच के तौर पे जाने जाते हैं और ये वो शख्सियत है दोस्तों जो मध्य प्रदेश से बिलोंग करती हैं। यदि इनकी फोटो आप देख पा रहे हैं तो इनका नाम भी मेंशन कर देता हूं मैं। पहली जो आपको फोटो दिख रही है ये ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर है, ये खरगोन से बिलोंग करते हैं और इनका संबंध हमें शूटिंग से देखने को मिलता है। एशियन गेम्स में भी इनका काफी दोस्तों इन्होंने बेहतर कहीं ना कहीं यहां पर कार्य किया है। इसके अलावा सुशीला चानू की बात करें, हॉकी से इनका संबंध अर्जुन पुरस्कार। और अगली फोटो आपको प्राची यादव की पैरा कैनोइंग खिलाड़ी के तौर पे देखने को मिल रही, जिनको इस साल का अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। दोस्तों इसके अलावा ये जो सबसे लास्ट में फोटो दिख रही है ये है शिवेंद्र सिंह, जो कि हॉकी टीम के कोच के तौर पे इनको द्रोणाचार्य पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। तो ये है मध्य प्रदेश की शख्सियत। मोहित विश्वकर्मा, बहुत शानदार आपने आंसर यहां पर दिया है। इसके अलावा दोस्तों हम द्रोणाचार्य पुरस्कार की बात करें तो द्रोणाचार्य पुरस्कार में इस बार नियमित कोच में किसका किसका नाम आता है? तो दोस्तों याद रखना पहला नाम गणेश प्रभाकरन का आता है, जो कि मलखंब कोच है, इनको द्रोणाचार्य पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। इसके अलावा दोस्तों महावीर सैनी का नाम आता है, जो कि पैरा एथलेटिक्स कोच के तौर पे नाम आता है। ललित कुमार का नाम कुश्ती कोच में आता है, जबकि आरबी रमेश का नाम शतरंज कोच के तौर पे, और शिवेंद्र सिंह जिनके बारे में मैंने आपको बता दिया, तो इनको भैया इस बार का द्रोणाचार्य पुरस्कार जो रेगुलर कैटेगरी है उसके अंतर्गत प्रदान किया जाएगा। बात समझ में आ गई? चलिए आगे बढ़ते हैं। जबकि दोस्तों लाइफ टाइम कैटेगरी की बात करें तो उसके अंतर्गत यहां पर जसकीरत सिंह ग्रेवाल का नाम गोल्फ में आता है, या भास्करन का नाम यहां पर भास्करन का नाम ई कबड्डी में आता है, और जयंत कुमार जो हैं इनका नाम टेबल टेनिस से देखने को मिल जाता है। इसके अलावा दोस्तों हम यदि ध्यानचंद लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार की बात करते हैं तो इसमें हमारा कविता का नाम आता है कबड्डी प्लेयर के तौर पे, मंजूसा कंवर का नाम बैडमिंटन प्लेयर के तौर पे, और विनीत कुमार शर्मा का नाम हॉकी प्लेयर के तौर पे दोस्तों देखने को मिलता है, जिनको ध्यानचंद लाइफ टाइम पुरस्कार जो अचीवमेंट पुरस्कार है से सम्मानित किया जाएगा। इसके अलावा दोस्तों हम बात करें मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी, जो कि यूनिवर्सिटी को बेहतर दोस्तों खेल प्रदर्शन के लिए, खेल को बढ़ावा देने के लिए प्रदान की जाती है।
तो इस साल की मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी किसको प्रदान की जाएगी? तो इसमें भैया नाम आता है गुरु नानक देव विश्वविद्यालय का, जो कि कहां पर है? अमृतसर में। पहले नंबर पे टॉप पे ये, और सेकेंड यानी फर्स्ट रनर अप कौन है? तो लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी पंजाब का नाम आता है, जबकि सेकेंड रनर अप में दोस्तों कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय का नाम हमें कुरुक्षेत्र से देखने को मिल जाता है। तो पहला नाम आपके लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है, गुरु नानक विश्वविद्यालय को दोस्तों मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी से सम्मानित किया जाएगा। इसके अलावा दोस्तों यदि मैं मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार की बात करूंगा तो इसकी स्थापना इक्यानवे बानवे में हुई थी और इसके अंतर्गत 25 लाख रुपए की धनराशि दी जाती है। इंपॉर्टेंट डेटा है यहां पर याद रखना। और ये पुरस्कार दोस्तों पिछले चार वर्षों में यदि खेल के क्षेत्र में बहुत उत्कृष्ट प्रदर्शन रहा, बहुत एक्सीलेंस प्रदर्शन रहा, तो उन खिलाड़ियों को खेल रत्न से सम्मानित किया जाता है। तो एक बार सभी लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा कि जो पहला खेल रत्न पुरस्कार है, क्योंकि मेजर ध्यानचंद खेल रत्न को हम पहले राजीव गांधी खेल रत्न के नाम से जानते थे, तो दोस्तों पहला जो खेल रत्न पुरस्कार है वो किनको प्रदान किया गया था? तो यहां पर नवीन ने आंसर दिया है कि विश्वनाथ आनंद, बिल्कुल सही आंसर यहां पर सभी के द्वारा दिए गए हैं। सोनू गोयल बिल्कुल शानदार आंसर है। चलिए अब दोस्तों अर्जुन पुरस्कार की बात करें तो अर्जुन पुरस्कार की स्थापना कब हुई थी? 1961 में। इसकी धनराशि याद रखना, इनकी स्थापना कब हुई ये भी याद रखना, क्योंकि दोनों पार्ट आपके लिए एग्जाम से संबंधित इंपॉर्टेंट दोस्तों देखने को मिल जाते हैं। तो अर्जुन पुरस्कार 1961 में दोस्तों इसकी स्थापना हुई और इसके अंतर्गत दोस्तों 15 लाख रुपए की धनराशि प्रदान की जाती है, जो कि विगत चार वर्षों में अवधि में अच्छा प्रदर्शन, नेतृत्व करने के तौर पे और अनुशासन की भावना उन खिलाड़ियों में बहुत बेहतर देखने को मिलती है दोस्तों, तो उनको अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है। द्रोणाचार्य पुरस्कार दोस्तों यहां पर हम बात करेंगे तो यहां पर खेल जगत से संबंधित जो कोच होते हैं उनको द्रोणाचार्य पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है। द्रोणाचार्य पुरस्कार की स्थापना सन उन्नीस सौ पचासी में हुई थी और इसके अंतर्गत पंद्रह लाख रुपए की धनराशि प्रदान की जाती है, है ना। ऐसे कोच जो निरंतर लगे हुए हैं, बहुत मेहनत कर रहे हैं, इसके अलावा खिलाड़ियों को प्रेरित कर रहे हैं और अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता में उत्कृष्ट कहीं ना कहीं प्रदर्शन भी किया गया उनके खिलाड़ियों के द्वारा, तो यहां पर उनका नाम देखने को मिल जाता है। इसके अलावा दोस्तों ध्यान ध्यानचंद पुरस्कार की बात करें तो इसकी स्थापना सन 2002 में की गई थी और इसके अंतर्गत 10 लाख रुपए की धनराशि प्रदान की जाती है। और दोस्तों जो ध्यानचंद पुरस्कार ये खेलों में योगदान देने वाले जो खिलाड़ी हैं, जिनका समय रिटायरमेंट हो गया उसके बाद भी ये प्रोत्साहन में लगे हुए हैं, खिलाड़ियों को आगे प्रेरित कर रहे हैं, तो उनको कौन सा सम्मान दिया जाता है? तो ध्यानचंद पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है। तो उम्मीद है ये सेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आपको चीजें समझ में आ रही होंगी। जबकि मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी उन्नीस सौ छप्पन सत्तावन में दोस्तों आपको देखने को यहां पर मिल जाती है, ठीक है। चलिए इसके अलावा दोस्तों एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है कि जो खेलो इंडिया यूथ गेम्स हैं इनका आयोजन कहां पर होगा?
खेलो इंडिया यूथ गेम्स इनका आयोजन कहां पर होगा? तो दोस्तों याद रखना, ठीक है, कहां पर? तमिलनाडु में। कहां पर? तमिलनाडु में। और जब हम दोस्तों यहां पर खेल मंत्री की बात करते हैं, अनुराग सिंह ठाकुर का नाम देखने को मिलता है। और खेलो इंडिया यूथ गेम्स का आयोजन इस साल कहां पर होगा? तो तमिलनाडु में होने वाला है। इसके अलावा दोस्तों हम बात करें तो तमिलनाडु के जो खेल मंत्री जिनका नाम है उदयनिधि स्टालिन, उन्होंने 22 दिसंबर 2023 को चेन्नई में छठे नंबर के जो खेलो इंडिया यूथ गेम्स हो रहे हैं उसका शुभंकर भी जारी कर दिया है। तो एक बार सभी लोग मुझे बता दीजिएगा कि इस साल जो तमिलनाडु में दोस्तों खेलो इंडिया यूथ गेम्स हो रहे हैं उसका मैस्कट क्या है, उसका मैस्कट क्या है। मैं आपको फोटो दिखा रहा हूं, ये फोटो आपको यहां पर दिखाई दे रही है। सबसे मिडिल में आप देखिएगा एक रानी जी की फोटो भी यहां पर मैस्कट के फॉर्मेट में दिख रही है। इसको नाम क्या दिया गया था, कुछ याद आ जाए तो एक बार मुझे कमेंट करके मुझे सभी लोग बता दीजिएगा, ठीक है। हाँ चलिए आंसर आ रहा है, सभी ने आंसर यहां पर दिया है कि सर इनका नाम है वीरा मंगाई। वेरी गुड, वीरा मंगाई वेलु नाचियार इनका नाम है दोस्तों। और ये रानी जो वेलु नाचियार की बात करते हैं तो ये ब्रिटिश सत्ता के खिलाफ लड़ने वाली पहली रानी के तौर पे भी जानी जाती हैं। तो इनका नाम क्या है? वीरा मंगाई। तो ये दोस्तों इस साल जो आपका खेलो इंडिया यूथ गेम्स हो रहा है उसके मैस्कट के तौर पे आपको देखने को मिलेगी और इनको वीर मंगई के नाम से भी जाना जाता है। यह रामनाथपुरम की राजकुमारी थी, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों हम बात करें छठा खेलो जो यूथ गेम्स है, है ना, ये 19 से 31 जनवरी तक 2024 की बात कर रहे हैं, तमिलनाडु में आयोजित किया जाएगा, जिसका उद्घाटन अभी किया गया है। इसके अलावा दोस्तों इसका जो आयोजन है वो चेन्नई, त्रिची, मदुरई के साथ साथ कोयम्बटूर में भी ये देखने को मिलेगा। और पहली बार इस गेम में दोस्तों स्क्वैश को शामिल किया गया है, यानी पहले स्क्वैश नहीं था लेकिन अब स्क्वैश को भी यहां पर शामिल कर दिया गया। दोस्तों जो खेलो इंडिया यूथ गेम्स थे पहले 2018 में हम इसको खेलो इंडिया स्कूल गेम्स के नाम से जानते थे। खेलो इंडिया यूथ गेम्स को हम किस नाम से जानते थे? तो हम उसको खेलो इंडिया दोस्तों स्कूल गेम्स के नाम से जानते थे। लेकिन 2019 में इसका नाम बदला गया और नाम बदलकर खेलो इंडिया यूथ गेम्स कर दिया गया। तो ये परिवर्तन भी इसमें देखने को मिल जाता है। जबकि इसके जो पांच एडिशन है वो कहां कहां हुए? ये छठा है, जो छठा वाला ये तमिलनाडु में, जबकि इससे पहले दोस्तों जो पांच आपके टूर्नामेंट हुए हैं, संस्करण हुए हैं, वो दिल्ली, पुणे, गुवाहाटी, पंचकुला और इसके बाद में भोपाल में इसका आयोजन हो चुका था, ठीक है। इससे संबंधित दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट की बात करें तो पहले जो खे-, खेलो इंडिया पैरा गेम्स हैं ये कहां पर हुए? दिल्ली में हुए हैं। और इसका मैस्कट क्या था? तो ये उज्ज्वला था। इसकी आप नीचे फोटो देख पा रहे हैं। तो ये कौन है भैया? तो ये खेलो इंडिया पैरा गेम्स का मैस्कट है, जिसका आपके नीचे फोटो दिख रही है। एक तरह से ये गौरैया है। ये क्या है? एक छोटी गौरैया है जो कि उज्ज्वला के तौर पे इसका नाम देखने को मिल रहा है। इसके अलावा दोस्तों यदि हम खेलो इंडिया पैरा गेम्स की बात करें तो इसमें आखिर कौन सा पर्टिकुलर प्रदेश हमें टॉप पर देखने को मिल रहा है? तो सबसे टॉप पर खेलो इंडिया पैरा गेम्स में दोस्तों हरियाणा है, जो कि कुल कितने पदक लेकर आया। तो हरियाणा के आप पदक देखिएगा तो टोटल 105 मेडल, 40 गोल्ड हैं, 39 सिल्वर हैं और 26 ब्रॉन्ज के साथ में पदक तालिका में पहले क्रमांक पर कौन है? हरियाणा। दूसरे नंबर पे उत्तर प्रदेश है, फिर तमिलनाडु है। लेकिन मध्य प्रदेश की बात करें तो मध्य प्रदेश की रैंक कौन सी भैया? चौदहवीं, फोर्टीन्थ नंबर पे मध्य प्रदेश, और मध्य प्रदेश के तीन गोल्ड और तीन ब्रॉन्ज है, टोटल छह मेडल मध्य प्रदेश के। बिल्कुल सही आंसर दिवाकर, मनु, संध्या, मानवेंद्र, दीपशिखा। फटाफट भैया सभी लोग जुड़ते जाना, क्लास में लेट बिल्कुल भी मत हुआ करो, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, तो अगला यहाँ पर पॉइंट है जो खेलो इंडिया गेम्स हुए थे ना, खेलो इंडिया, तो खेलो इंडिया में टॉप पर कौन है? तो खेलो इंडिया में महाराष्ट्र टॉप पर है, जबकि मध्य प्रदेश को यहाँ पर खेलो इंडिया गेम्स में दोस्तों याद रखना तीसरी रैंक मिली है। तो खेलो इंडिया गेम्स में मध्य प्रदेश कौन से नंबर पे? तो मध्य प्रदेश तीसरे नंबर पे, 39 गोल्ड है, 30 सिल्वर है, 27 ब्रॉन्ज के साथ में टोटल 96 मेडल आपको देखने को मिल रहे हैं भैया किसके? मध्य प्रदेश के। पहले नंबर पे महाराष्ट्र है, दूसरे पे हरियाणा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अगली दोस्तों खबर हमें देखने को मिल रही है, ये खबर है राष्ट्रीय खेल से संबंधित। दोस्तों अभी थर्टी सेवेंथ नंबर के जो राष्ट्रीय खेल है इनका आयोजन गोवा में हुआ था, जिसका मैस्कट था मोगा। इसमें दोस्तों सबसे टॉप पर कौन है? महाराष्ट्र। सबसे टॉप पर महाराष्ट्र। महाराष्ट्र के कुल कितने पदक? 228, 80 गोल्ड, 69 सिल्वर और 79 ब्रॉन्ज हैं। जबकि दोस्तों सर्विसेज की बात करें दूसरे नंबर पे, तीसरे नंबर पे हरियाणा है और मध्य प्रदेश दोस्तों राष्ट्रीय खेलों में नेशनल गेम में कौन से नंबर पे? चौथे नंबर पे आपको देखने को मिल रहा है। मध्य प्रदेश कौन से नंबर पे? चौथे नंबर पे। 37 गोल्ड है, 36 सिल्वर है और 39 ब्रॉन्ज है। अब दोस्तों एक क्वेश्चन ये भी बनता है, आप सभी से मेरा क्वेश्चन है कि हमारा नया साल जो है वो परसों 1 जनवरी स्टार्ट होने वाला है, 1 जनवरी 2024 आने वाली है। तो इसमें आपने क्या रेजुलेशन लिया हुआ है, क्या रेजुलेशन लिया हुआ है कि हम क्या बेहतर तरीके से अब पढ़ाई करेंगे, क्या है? तो मैं अपना फिलहाल रेजुलेशन बता देता हूं आप सभी के लिए दोस्तों जो हमने लिया है। हमने ये पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट यहां पर क्लियर करेंगे कि जनरली दोस्तों हम current affairs की बात करते हैं तो current affairs में जो गलतियां स्टूडेंट ने पहले की हैं या current affairs का स्कोर कैसे बढ़ाना है उसको लेकर 2024 में जितनी भी मेहनत आपके साथ में हमें करनी पड़ेगी वो हम करेंगे, ठीक है, वो हम करेंगे। तो 1 जनवरी से आपको दोस्तों पीपीटी भी फॉर्मेट बिल्कुल अलग दिखने वाला है। पीपीटी फॉर्मेट के अलावा कुछ एडिशनल फैक्ट भी आपको 1 जनवरी 2024 से मिलने वाले हैं। कुछ नया करेंगे हम, है ना। वैसे हर बार नया करते ही करते हैं। इसके अलावा दोस्तों आपने देखा ही होगा एग्जाम में क्वेश्चन एज इट इज वही आ गए जो हमने क्लास में पढ़ाए हैं, लेकिन अब हम चाह रहे हैं कि 1 जनवरी से और कुछ नया किया जाए, लेकिन उसके लिए आप सभी का साथ चाहिए, आपकी मेहनत भी चाहिए, क्योंकि जो हम पढ़ा रहे हैं क्या आप उसको बेहतर तरीके से पढ़ रहे हैं, क्या आप उसके नोट्स बहुत बेहतर तरीके से बना रहे हैं, ये भी कहीं ना कहीं मैटर करता है। तो हमारी मेहनत के साथ में आपको भी मेहनत करनी पड़ेगी। और आप देखिएगा दोस्तों, ये जो साल है 2024 का, उसमें जो current affairs है ना, उसका डर मैं समाप्त करूंगा, पूरी तरह से समाप्त करूंगा। ये मैं यहां पर दोस्तों प्रतिज्ञा भी लेता हूं आप सभी के लिए। मेहनत जो है वो हम करेंगे, लेकिन उसके लिए पढ़ाई आपको करनी होगी, रेगुलरिटी मेंटेन करनी होगी। तो आप सभी शपथ लो कि सर बिल्कुल हम चीजें करेंगे, जो चीज फैकल्टी बोलेगा हम करेंगे, हम मेहनत करेंगे। तो ये सारी चीजें आपको दोस्तों बहुत समय के बाद में परिवर्तन भी मिलेगा। और मैं आपको देखा भी होगा, मैं हर अपनी क्लास में कुछ ना कुछ एडिशनल फैक्ट इसलिए ऐड करता हूं क्योंकि मुझे पता है कि एग्जाम में क्वेश्चन कहां से देखने को मिलते हैं। बात समझ में आ रही है? चलिए, तो फिलहाल आप सभी ने क्या प्लान किया है 1 जनवरी 2024 को क्या कुछ नया करना चाह रहे हैं आप? जो गलतियां आपने दोस्तों पहले दोहराई हैं अब उनको नहीं दोहराना। पहला तो आप ये यहां पर शपथ लीजिएगा कि सर हम बिल्कुल तैयार हैं, जो गलतियां पहले हमने की, यारी दोस्ती में हमने समय गवा दिया, वो हम यहां पर छोड़ देंगे। इसके अलावा हमें अब टारगेट करना है जो हमारे अगले एग्जाम लगे हुए हैं, क्योंकि आपको पता भी होगा यदि मैं mppsc की बात करूं तो mppsc का नोटिफिकेशन भी बोल रहे हैं कि भैया एक दो हफ्ते के अंदर mppsc का नोटिफिकेशन भी 2024 का 28 अप्रैल का जारी हो सकता है। तो आप समझ पा रहे हैं दोस्तों, एग्जाम लगातार हैं, तो मेहनत आपको जरूर यहां पर करनी होगी। चलिए, जो डिमोटिवेट करते हैं बिल्कुल भैया उनसे बिल्कुल बात मत करो, नाराज हो जाओ, अपने आप को स्टडी जो रूम है उसके अंदर बंद कर लो और उनसे बोल देना कि हमें किसी से मतलब नहीं है, हम अपनी पढ़ाई से मतलब केवल रखेंगे। पेरेंट्स ने जो हमारे सपने देखे हैं हमारे लिए उनको हम पूरा करेंगे, बाकी कौन क्या बोल रहा है उसको निग्लेक्ट कर दो, ठीक है। चलिए, हाँ आगे बढ़े भैया, हाँ चलिए अगला यहां पर पॉइंट बनता है खेलो मध्य प्रदेश यूथ गेम्स की बात करते हैं। तो खेलो एमपी जो यूथ गेम्स हैं, तो यहां पर दोस्तों याद रखिएगा पहले नंबर पे इसमें कौन रहा, मध्य प्रदेश में इंदौर देखने को मिलता है, क्योंकि ये मध्य प्रदेश यूथ गेम्स थे। तो जब मध्य प्रदेश दोस्तों है ना, चलिए यहां पर बहुत सारे स्टूडेंट अलग-अलग बोल रहे हैं। हाँ एक अनाउंसमेंट और मैं कर देता हूं भैया, आपके लिए एक सरप्राइज अनाउंसमेंट है, न्यू ईयर गिफ्ट भी हम दे देते हैं। तो न्यू ईयर गिफ्ट क्या है जरा समझ लेना आपके लिए। यहां पर न्यू ईयर गिफ्ट हम लेकर भी आए हैं भैया, ठीक है, क्या है वो जरा समझ लीजिएगा। तो दोस्तों तैयार रहना आप सभी लोग, 4 जनवरी 2024 को हम लेकर आ रहे हैं सुबह 8 बजे एक महा मैराथन सेशन, सुबह 8 बजे, ठीक है, सुबह 8 बजे दोस्तों आपको फिलहाल एक महा मैराथन सीरीज मिलने वाली है, जिसमें हम जनवरी से दिसंबर 2023 तक के मध्य प्रदेश current affairs सेशन लेकर आ रहे हैं। ये पूरी तरीके से मध्य प्रदेश स्पेशल रहेगा। इसमें करीब करीब दोस्तों 80 टू 90 परसेंट जो क्वेश्चन होंगे वो मध्य प्रदेश Current Affairs के होने वाले हैं, जिसमें लगभग लगभग 300 से ज्यादा एमसीक्यू, थ्योरी और मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन जो आपके अपकमिंग एग्जाम में मिलेंगे वो सारे हम कवर करने वाले हैं 4 जनवरी 2023 को। तो मुझे नहीं लगता है इससे बड़ा गिफ्ट आपको फिलहाल दोस्तों नए साल में हमारी तरफ से मिलना चाहिए, क्योंकि ये क्लासेस आपकी करीब करीब 4 से 5 घंटे की रहेगी, जिसमें हम बहुत सारे important fact Madhya Pradesh current affairs, Madhya Pradesh की योजनाएँ, मध्य प्रदेश के व्यक्तित्व, मध्य प्रदेश के खिलाड़ी, मध्य प्रदेश का स्पोर्ट्स, सब कुछ डिस्कस करने वाले हैं। इसके अलावा राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय पर भी यहाँ पर फोकस किया जाएगा। अपॉइंटमेंट्स है, स्पोर्ट्स वाला जो पार्ट है उस पर विशेष फोकस यहाँ पर किया जाएगा। चलिए तो भैया बिल्कुल तैयार रहना, सभी लोग जगते रहना, इसलिए सुबह वाली जो 8 बजे की क्लास है उसमें जगना बहुत जरूरी है। मेहनत तो आपको हमारे साथ में यहाँ पर करनी पड़ेगी, ठीक है। हाँ, ये प्री गिफ्ट आप सभी को यहाँ पर मिल रहा है। कुछ स्टूडेंट बोल रहे हैं सर प्री गिफ्ट हमें यहाँ पर ये मिल जा रहा है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर दूसरे नंबर पे कौन है, आप जरा डिस्कशन कर लेते हैं। तो जो खेलो एमपी यूथ गेम्स हैं उसमें दोस्तों जबलपुर सेकेंड नंबर पे, थर्ड पे भोपाल, चौथे पर उज्जैन और पांचवें पे ग्वालियर है। बात समझ में आ रही है? चलिए आगे बढ़े भैया, यहां तक कोई समस्या किसी को? हाँ, मैराथन हमने पहले भी 8-8 घंटे की क्लास ली है, बस पढ़ना आपको है, ठीक है, पढ़ोगे ना। चलिए आगे बढ़े भैया, चलिए ओके, ठीक है। बस इतना याद रखना है कि ये 2024 में इतनी मेहनत करो ना, इतनी मेहनत करो कि भैया मेहनत ही करते रह जाओ, क्योंकि दिसंबर तो हमारा अंत है लेकिन जनवरी हमारी शुरुआत है। तो शुरुआत ऐसी करो। लेकिन दोस्तों मैंने देखा है बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो ये सोच लेते हैं ना 1 जनवरी को हम क्या क्या करेंगे, बहुत सारी लंबी लिस्ट मिल जाती है। 1 जनवरी को सुबह 4 बजे से उठेंगे, 1 जनवरी से एक्सरसाइज करेंगे, फर्स्ट ऑफ जनवरी से जिम जाएँगे, फर्स्ट ऑफ जनवरी से हमारा प्लानिंग अलग होगा, फर्स्ट ऑफ जनवरी से स्टडी मटेरियल हम अलग से कलेक्ट करेंगे, फर्स्ट ऑफ जनवरी से हम किसी दोस्ती यारी में नहीं पड़ेंगे, फर्स्ट ऑफ जनवरी से चाय पीना कम कर देंगे, फर्स्ट ऑफ जनवरी से पोहा कम खाएँगे। इस तरीके से नए नए चीजें देखने को मिलती है। लेकिन क्या ये इंप्लीमेंट जो है ये प्रॉपर हो पाती है या फिर नहीं? ठीक है, पोहा का तो हमने एक एग्जाम्पल ले लिया, पोहा खा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये इंप्लीमेंट करना बहुत कठिन काम होता है कि सुबह 4 बजे उठना, 5 बजे उठना। और मैं आपसे बिल्कुल भैया इस बात से सहमत नहीं हूं कि जो स्टूडेंट ये बोल देते हैं ना कि सर हम रात में पढ़ रहे हैं, सुबह में पढ़ रहे हैं, जब भी पढ़ना है पढ़ो, मैं बिल्कुल वही कभी नहीं कहता क्लास में कि सुबह छह बजे उठ जाओ, सुबह पांच बजे उठ जाओ, सुबह तीन बजे उठ जाओ दोपहर में। यदि आपकी रात में पढ़ाई हो रही है तो बिल्कुल पढ़ो। यदि रात में पढ़ाई हो रही है तो बिल्कुल आपको रात में ही पढ़ना चाहिए, है ना। कोई ऐसा जरूरी नहीं कि सुबह चार बजे तीन बजे उठ के पढ़ो, ठीक है। वो अलग अलग भ्रांतियां हैं, लेकिन मैं आपसे बोलना चाहूंगा यदि रात में पढ़ाई हो रही रात में पढ़ो, लेकिन पढ़ो, हर हालत में पढ़ो, पढ़ना है, फिर बहाने मत बनाना कि सर दोपहर में इसलिए पढ़ाई नहीं हो पाती, शोरगुल बहुत होता है, हॉस्टल में रहते हैं, तो रात में पढ़ो, लेकिन पढ़ना है, उसमें लापरवाही हमें नहीं करना है। चलिए आगे बात करते हैं भैया। तो अगला नाम आता है खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का, जिसमें हमारा पहले नंबर पे कौन है? पंजाब यूनिवर्सिटी। बस यहां पर डेटा ये याद कर लेना। चलिए आगे बात कर लेते हैं भैया। तो अगला नाम आता है वीर बाल दिवस। वीर बाल दिवस कब मनाया जाता है? तो याद रखना दोस्तों ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ दिसंबर। जब दोस्तों हम यहां पर सिखों के दसवें गुरु गोविंद सिंह की जी बात करते हैं तो गोविंद सिंह की जो संतान थी उसमें बाबा फतेह सिंह का नाम आता है, जोरावर सिंह का नाम देखने को मिलता है, जिनकी शहादत के तौर पे दोस्तों यह दिवस मनाया जाता है, जिसको हम वीर बाल दिवस के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? तो इसको हम वीर बाल दिवस के नाम से जानते हैं, याद रखना। इसमें दोस्तों 9 जनवरी 2022 को फिलहाल नरेंद्र मोदी जी के द्वारा यह दोस्तों दिवस पर यहां घोषणा की गई थी, वीर बाल दिवस की घोषणा की गई थी ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ दिसंबर, डेटा यहां पर याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़े भैया। तो जो गुरु गोविंद सिंह है दोस्तों, इन्होंने 1699 में खालसा पंथ की स्थापना की थी और बादशाह जो औरंगजेब हैं, ठीक है, उनके निर्देश पर 1704 में मुगल सेना ने आनंदपुर साहिब को घेर भी लिया था। और इस घटना में दोस्तों दो पुत्र जो इनके थे इनको कैद कर लिया था, उनकी शहादत यहाँ पर देखने को मिल जाती है। और 10 सिख गुरुओं में दोस्तों अंतिम गुरु के तौर पे गुरु गोविंद सिंह का नाम देखने को मिलता है, जिनका जन्म 22 दिसंबर सोलह में हुआ था। तो ये डेटा भी आप यहाँ पर याद रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं भैया। अगला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और मैंने आपको पहले ही बताया था कि पहली बार ऐसा हुआ है कि अपने देश में दिव्यांग खेल पुरस्कार प्रदान किए गए हैं। दोस्तों आप सभी को पता होगा, यदि मैं दिव्यांग खेल पुरस्कार की बात करता हूं तो ये पैरा एथलीट को प्रदान किए गए हैं और पहली बार ऐसा हुआ है दोस्तों कि दिव्यांग खेल पुरस्कार प्रदान किए गए। तो इनके बारे में डिस्कशन कर लेते हैं। तो दोस्तों दो नाम आते हैं, एक नाम सुमित अंतिल का आता है और दूसरा नाम यहाँ पर शीतल देवी का देखने को मिलता है, जिनको दोस्तों इस साल यहाँ पर दिव्यांग खेल पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ एथलीट मेल और फीमेल यानी पुरुष और महिला की कैटेगरी में दिव्यांग खेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो दो नाम हो जाते हैं, सुमित अंतिल का संबंध किससे, तो ये भाला फेंक खिलाड़ी हैं, जबकि शीतल देवी का नाम मैंने आपको पहले ही बता दिया था, तीरंदाजी में पैरा तीरंदाजी में इनका नाम देखने को मिलता है और इनको अर्जुन पुरस्कार से भी सम्मानित किया जाएगा। दोस्तों आप सभी को इनकी जानकारी होगी, ये फोटो दिख रही ये है सुमित अंतिल, भाला फेंक खिलाड़ी है, जैवलिन थ्रो, और ये आर्चरी आपकी खिलाड़ी पैरा आर्चरी या पैरा जो आपकी तीरंदाज है उसमें शीतल देवी का नाम आपको देखने को मिल जाता है। बिल्कुल सही आंसर है, 9 जनवरी को यह पुरस्कार अर्जुन पुरस्कार प्रदान। चलिए हाँ 9 जनवरी, ठीक है। चलिए दोस्तों यहाँ पर हम बात करें पहला दिव्यांग खेल पुरस्कार, ये पहली बार विशेष रूप से जो दिव्यांग एथलीट है उनको प्रदान किया जाएगा। तो इसके अंतर्गत दोस्तों यदि मैं लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार की बात करूं तो लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार के तौर पे मुरलीकांत पेटकर का नाम आपको देखने को मिलता है, जो पैरालंपिक स्वर्ण पदक विजेता के तौर पे जाने जाते हैं। तो लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार की मैं बात करूंगा, एक बार फिर से सभी लोग नाम रिपीट करिएगा, तो नाम क्या हो जाएगा? मुरलीकांत पेटकर। और इनको 1972 में पैरालंपिक में दोस्तों गोल्ड मेडल जीतने पर उनको भैया लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार सम्मानित किया जाएगा। समझ में आ रही है बात? चलिए अगला नाम आता है दोस्तों कि यहां पर दिव्यांग पुरस्कार में जो सर्वश्रेष्ठ कोच खिलाड़ी हैं, यहां पर किनको यहां पर सर्वश्रेष्ठ कोच पुरस्कार के सम्मान से सम्मानित किया जाएगा। तो इसमें नाम किसका आता है? तो यहां पर यहां पर पैरा बैडमिंटन कोच है जिनका नाम है गौरव खन्ना। क्या नाम है? गौरव खन्ना। बिल्कुल सही आंसर आपसे सोनू, ठीक है। चलिए तो समझिएगा बात, सर्वश्रेष्ठ कोच का जो पुरस्कार है वो किनको दिया गया? गौरव खन्ना को दिया जाएगा, जिन्होंने दोस्तों प्रमोद भगत खिलाड़ी हैं, अबू हुबैदा हैं और जो पलक कोहली है इनको ट्रेन किया हुआ है। आपने नाम इनका सुना ही होगा। इसके अलावा दिव्यांग खिलाड़ियों में दोस्तों major Dhyanchand team of the जो ईयर पुरस्कार है ये भारतीय ब्लाइंड शतरंज जो टीम है उसको प्रदान किया जाएगा, जो कि एक पर्टिकुलर कैटेगरी में दोस्तों major Dhyanchand team of the year के सम्मान से सम्मानित की गई है। चलिए ये भी डेटा यहां पर आप सभी लोग याद रखिएगा। इसके अलावा दोस्तों सुमित अंतिल की बात करें, 2020 में जो समर पैरालंपिक हुए थे और 2023 में जो पैरा एथलेटिक्स चैंपियनशिप हुई थी उसमें दोस्तों भाला फेंक की कैटेगरी में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था। सिर्फ इतना नहीं, यदि मैं सुमित अंतिल की बात करता हूं तो 2022 में दोस्तों जो एशियन गेम हमारे हांगझू में हुए थे उसमें भी गोल्ड मेडल लेकर आए थे, जिनका नाम है सुमित अंतिल। और सुमित अंतिल ने यहां पर थ्रो कितना किया था? 73.29 मीटर का इनका भाला यहां पर आपको देखने को मिलता है। इतनी डिस्टेंस इनके द्वारा कवर की गई थी। इसके अलावा दोस्तों बात करें तो इनको 2021 में खेल रत्न पुरस्कार और भारत का सर्वोच्च खेल जो सम्मान है वो आपका पुरस्कार से सम्मानित किया गया था और पद्मश्री इनको 2022 में प्रदान किया गया था। इसके अलावा दोस्तों शीतल देवी की बात करते हैं, तीरंदाजी में तौर पे इनका नाम देखने को मिलता है। तो ये जम्मू कश्मीर से बिलोंग करती हैं, किश्तवाड़ जिले से बिलोंग करती है और इनके भैया हाथ नहीं है लेकिन जज्बा जो इनका कायम है उसके बलबूते इन्होंने दोस्तों है ना यहाँ पर पैरा एशियन गेम्स में दोस्तों मेडल लेकर ये आई हैं। यदि मैं बात करूं चीन के हांगझू में एशियन जो गेम्स थे उसमें शीतल देवी ने दोस्तों गो दो गोल्ड और एक सिल्वर मेडल जीता है। इनको अर्जुन पुरस्कार दो से भी नवाजा जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने संगीत साधकों के सम्मान में 25 दिसंबर को तबला दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की गई? और ये घोषणा दोस्तों डॉक्टर मोहन यादव जी के द्वारा की गई है कि हम यहाँ पर तबला दिवस मनाएंगे कब? 25 दिसंबर को। तो इसमें आंसर क्या आएगा? मध्य प्रदेश है, उत्तर प्रदेश है, राजस्थान है और उत्तराखंड है। चलिए सभी लोगों ने दिवाकर, दीपशिखा, यशस्वी, रितिका, मनीषा, संध्या, दीपराज, मनीष, अखिलेश, राधिका, इन सभी ने आंसर, संध्या, ठीक है, एडीवी, पूजा, मानवेंद्र, इन सभी ने आंसर क्या दिया है कि सर इस क्वेश्चन का आंसर होगा मध्य प्रदेश। और ये क्वेश्चन तो काफी हाईलाइट है और आपने पढ़ा भी होगा कि मध्य प्रदेश में 25 दिसंबर का दिन तबला दिवस के रूप में मनाया जाएगा, डॉक्टर मोहन यादव मुख्यमंत्री। जिसमें दोस्तों ग्वालियर की बात करते हैं तो ग्वालियर में दोस्तों ताल दरबार कार्यक्रम के अंतर्गत ये उपलब्धि हमें देखने को मिलती है, जहां पर बारह सौ बयासी, एक हजार दो सौ बयासी से अधिक दोस्तों जो संगीत साधक थे उन्होंने ऐतिहासिक रिकॉर्ड ये गिनीज बुक रिकॉर्ड में ये शामिल हो गया है दोस्तों। तो याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट नाम बन जाता है 25 दिसंबर को। और दोस्तों यहां पर यदि हम बात करें अलाउद्दीन खां संगीत एवं कला अकादमी के द्वारा यह दोस्तों तबला दरबार यहां पर आयोजित किया गया था। तो यहां पर नाम क्या जाएगा? 25 दिसंबर का नाम आपको देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों यहां पर एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, वो ये है कि जो तानसेन समारोह 2023 है उसमें तानसेन सम्मान से किसको सम्मानित किया जाएगा। तो तानसेन सम्मान की दोस्तों हम बात करें 2022-23 के अंतर्गत, तो यहां पर कर्नाटक के दोस्तों नाम आता है किनका? पंडित गणपति भट्ट का नाम आता है, जिनको तानसेन सम्मान से सम्मानित किया जाएगा, याद रखना, ठीक है। हाँ, ये कहां से बिलोंग करते हैं? तो ये कर्नाटक से बिलोंग करते हैं। इसके अलावा दोस्तों यदि हम बात करें राजा मानसिंह तोमर सम्मान की, तो राजा मानसिंह तोमर सम्मान से किसको सम्मानित किया जाएगा? तो ये उज्जैन की संस्था है जिसका नाम है मालव लोक कला, ठीक है, ये कहाँ की? ये उज्जैन की संस्था है, तो इसको राजा मानसिंह तोमर सम्मान से सम्मानित किया जाएगा। बिल्कुल सही आंसर, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये भी आप यहाँ पर याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, मध्य प्रदेश में मंत्रिमंडल के विस्तार में कितने विधायकों को मंत्री के रूप में शपथ दिलाई गई है? दोस्तों अभी तक मंत्रालय जारी नहीं हुआ है, केवल और केवल शपथ दिलाई गई है। दो या तीन दिन के अंतर्गत मंत्रालय भी जारी कर दिया जाएगा। तो यहां पर कुल कितने विधायक हैं जिनको मंत्री पद की शपथ दिलाई गई है? तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? 28, 28। कितने? तो आंसर हो जाएगा 28। और दोस्तों यदि मैं राज्यपाल जी की बात करता हूं, श्री मंगू भाई पटेल जी की, तो इन्होंने 28 विधायक है जिनको मंत्रिमंडल शपथ और गोपनीयता के अंतर्गत दोस्तों शपथ यहां पर दिलाई है, ठीक है। चलिए बहुत सही आंसर आप सभी ने। तो आप एक फोटो भी देख पा रहे हैं, मंत्रिमंडल के अंतर्गत आपको एक फोटो भी यहाँ पर कैबिनेट मंत्रालय से देखने को मिल रही है। दोस्तों यदि मैं यहाँ पर मंत्रालय की बात करता हूँ या मंत्री की बात करता हूँ तो मंत्री में हमें 18 मंत्री कैबिनेट देखने को मिलते हैं, 6 राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार हैं और 4 राज्य मंत्री आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। मंत्री के रूप में दोस्तों बात करें, कुंवर विजय शाह का नाम आता है, कैलाश विजयवर्गीय जी हैं, प्रहलाद सिंह पटेल जी हैं, राकेश सिंह हैं, करण सिंह वर्मा है, उदय प्रताप सिंह है और संपतिया उइके का नाम आपको मंत्री में यहाँ पर दोस्तों देखने को मिलता है। 18 कैबिनेट है, बिल्कुल सही आंसर है। चलिए इसके अंतर्गत दोस्तों और क्या इंपॉर्टेंट हाईलाइट्स हैं, तो यहाँ तुलसीराम सिलावट जी का नाम है, ऐदल सिंह कंसाना है, निर्मला भूरिया है, गोविंद सिंह राजपूत जी हैं, विश्वास सारंग है, नारायण सिंह कुशवाहा, नागर सिंह चौहान है, प्रद्युम्न सिंह तोमर, राकेश शुक्ला है, चैतन्य कश्यप और इंदर सिंह परमार का नाम देखने को मिलता है, जिन्होंने यहाँ पर शपथ ली है। राज्य मंत्री की बात करें दोस्तों तो यहाँ स्वतंत्र प्रभार में कृष्णा गौर हैं, धर्मेंद्र भाव सिंह हैं, दिलीप जायसवाल हैं, गौतम टेटवाल हैं, लखन पटेल जी का नाम आता है और नारायण सिंह पवार का नाम दोस्तों यहाँ पर हमें राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभाव के तौर पे देखने को, स्वतंत्र प्रभार के तौर पे देखने को मिल जाता है। जबकि राज्य मंत्री के रूप में दोस्तों बात करेंगे तो नरेंद्र शिवाजी हैं, श्रीमती प्रतिमा बागरी हैं, अहिरवार दिलीप हैं और राधा सिंह को यहाँ पर शामिल किया गया है। अगला क्वेश्चन, राजस्थान विधानसभा के अध्यक्ष कौन चुने गए हैं? दोस्तों हम सभी को पता है जब हम मध्य प्रदेश विधानसभा की बात करते हैं तो हमारा नरेंद्र सिंह तोमर जी का नाम आता है, लेकिन ये क्वेश्चन हमारा राजस्थान विधानसभा से है कि जब मैं राजस्थान विधानसभा की बात करूंगा तो राजस्थान विधानसभा के अध्यक्ष कौन चुने गए हैं? वासुदेव देवनानी है, वसुंधरा राजे सिंधिया, गजेंद्र सिंह शेखावत या महंत बालकनाथ जी। क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर? चलिए यहां पर मैक्सिमम जो स्टूडेंट हैं उन्होंने आंसर ए टिक किया, वासुदेव देवनानी। और ये नाम किनके किनके हैं? तो यहां पर रानी सिंह, नवीन, पूजा, मोहित, आरजे बंसल, दीपराज, चिंटी, अखिलेश, रोशनी, अभिलाष, दीपशिखा, इन सभी ने जो जवाब है वो ऑप्शन नंबर फिलहाल यहां पर ए दिया है राजस्थान विधानसभा के अध्यक्ष के तौर पे। तो एक बार भैया फिर से बताना राजस्थान के मुख्यमंत्री कौन है, एक बार कमेंट करके बताइएगा। तो 5 बार के दोस्तों ये भाजपा विधायक है जिनका नाम है वासुदेव देवनानी, इनको राजस्थान विधानसभा के अध्यक्ष के रूप में इनको चुना गया है, ठीक है, याद रखना। और दोस्तों यदि मैं मुख्यमंत्री की बात करता हूं तो इनका नाम है भजन लाल शर्मा। राजस्थान के मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो भजन लाल शर्मा। मिजोरम के मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो नाम आएगा लाल दुहोमा। मिजोरम के कौन है? लाल दुहोमा। तेलंगाना के कौन बने? रेवंत रेड्डी। कौन बने हैं? रेवंत रेड्डी। ये भी डेटा आप यहां पर याद रखिएगा। चलिए फटाफट आप सभी लोग मुझे बता दीजिएगा छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री का नाम क्या है, कमेंट करके बताओ छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री का नाम क्या है। काफी इंपॉर्टेंट है भैया, हर एक डेटा आपके लिए याद रखिएगा। चलिए तो ये वासुदेव देवनानी का नाम यहां पर बिल्कुल सही जवाब है। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस अर्थात नेशनल कंज्यूमर राइट डे कब मनाया जाता है? वासुदेव, ठीक है, विष्णुदेव साय, वेरी गुड। चलिए अभिलाष राजपूत, रितिका, राज, दीपशिखा, रोशनी, इन सभी ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। विष्णु देव साय का नाम आता है, ये भी डेटा आप यहाँ पर याद रखिएगा। चलिए भैया, नेशनल कंज्यूमर राइट डे कब मनाया जाता है? आंसर दीजिएगा 24 दिसंबर, 25, 26 या फिर 27 ऑफ दिसंबर। क्या होगा इसका आंसर? तो इस क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल सही आंसर भैया ट्वेंटी फोर्थ ऑफ दिसंबर को हम उपभोक्ता अधिकार दिवस के रूप में मनाते हैं, बिल्कुल सही आंसर है। और दोस्तों यहाँ पर यदि डिस्कशन कर लें तो आप सभी को पता होगा कि 1986 में हमें उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम देखने को मिल जाता है 1986 का, ठीक है। कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट आपने देखा होगा, बहुत सारे ऐड भी आते रहते हैं कि जागो ग्राहक जागो। इसके अंतर्गत दोस्तों बहुत सारे अप-, मतलब हमारे अपराध जिसमें दोषपूर्ण सामान की बात करते हैं, सेवाओं की कमी की बात करते हैं, ई कॉमर्स से संबंधित आपको फ्रॉड देखने को मिलता है, तो ये सारा दोस्तों यहाँ पर शामिल किया गया है, जिसका अमेंडमेंट उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 के अंतर्गत हमें देखने को मिलता है और ये लागू हुआ था दोस्तों जुलाई 2020 में, जबकि ये पहले 1986 के स्थान इसके द्वारा लिया गया है। अगला दोस्तों इंपॉर्टेंट हाईलाइट है कि नरेंद्र मोदी जी के द्वारा एक फिर से हमें रिकॉर्ड देखने को मिलता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने एक रिकॉर्ड बनाया दोस्तों, इनके यूट्यूब में सबसे ज्यादा सब्सक्राइबर 20 मिलियन का जो रिकॉर्ड है वे इनके द्वारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा देखा गया है। तो नरेंद्र मोदी जी के यूट्यूब में दोस्तों फिलहाल सब्सक्राइबर 20 मिलियन क्रॉस कर गए हैं। कितने? 20 मिलियन, ठीक है। अब एक और रिकॉर्ड नरेंद्र मोदी जी के नाम पर है दोस्तों कि नरेंद्र मोदी जी के एक्स अर्थात ट्विटर पे कितने फॉलोवर हैं? 94 मिलियन, जबकि नरेंद्र मोदी जी के इंस्टाग्राम में दोस्तों 82.7 मिलियन फॉलोवर हैं। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म फेसबुक की बात करें तो फेसबुक में 48 मिलियन आपको यहां पर फॉलोवर फिलहाल नरेंद्र मोदी जी के यहां पर देखने को मिल जाते हैं। आप देख रहे हैं दोस्तों एक लिस्ट आपके द्वारा यहां पर पर्टिकुलर दिखाई दे रही है, ठीक है। ये हमारा ऑफिशियली एक रिपोर्ट माई गवर्नमेंट की ऐप से देखने को मिल जाता है, जिसमें नरेंद्र मोदी जी के फॉलोवर की लिस्ट यहां पर दिखाई दे रही है। सबसे ज्यादा लोकप्रिय 23,000 से ज्यादा वीडियो इनके यूट्यूब में भी शेयर किए गए हैं। चलिए अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, महामारी की तैयारी के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? फटाफट आंसर दीजिएगा। तो आंसर क्या हो जाएगा भैया? ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ दिसंबर, 27 दिसंबर को यह दिवस मनाया जाता है। और 7 दिसंबर 2020 को यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के द्वारा दोस्तों एक प्रस्ताव जारी किया गया था, जिसमें 27 दिसंबर को यह दिवस अंतर्राष्ट्रीय महामारी तैयारी दिवस के रूप में कि आखिर कहीं ना कहीं हमें कोई इस तरीके की बीमारी देखने को मिलती है तो हमें किस हिसाब से तैयार रहना होगा। कुछ और दिवस की बात कर लेते हैं। कैंसर दिवस दोस्तों 4 फरवरी को मनाया जाता है, जिसकी थीम इस साल की थी क्लोज दी केयर गैप। दोस्तों टीबी डे की बात करें 24 मार्च को मनाया जाता है, इसकी थीम थी Yes we can end TB, हम टीबी को हाँ, हम समाप्त कर सकते हैं। रेबीज डे कब मनाया जाता है दोस्तों? 28 सितंबर को, जिसकी थीम है all for one, one health for all. ठीक है, डायबिटीज डे दोस्तों 14 नवंबर को मनाते हैं, थीम क्या है? Access to diabetes care. AIDS दिवस कब मनाते हैं? 1 दिसंबर को, जिसकी थीम है लेट कम्युनिटीज लीड। ये भी आपको यहां पर देखने को भैया मिलती है। इसके अलावा अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 21 जून को मनाते हैं, वसुधैव कुटुंबकम के लिए योग, योगा फॉर वसुधैव कुटुंबकम। ठीक है, इसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं हेल्थ डे की। तो वर्ल्ड हेल्थ डे हम 7 अप्रैल को मनाते हैं, क्योंकि इस दिन डब्ल्यू एच ओ की स्थापना की गई थी। डब्ल्यू एच ओ 7 अप्रैल 1948 को इसकी स्थापना हुई थी। हेल्थ फॉर ऑल इसकी थीम है। मलेरिया दिवस 25 अप्रैल को मनाते हैं, जिसकी थीम है time to deliver zero malaria, invest, innovate और इंप्लीमेंट। ये इसकी थीम आपको देखने को मिल जाती है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आप सभी के सामने ये रहा। जितना भी डेटा मैं डिस्कस कर रहा हूं इसकी पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी, तो पीडीएफ के लिए सभी लोग निश्चिंत रहना। ठीक है, पीडीएफ आपको मिल जाएगी, ग्रुप में मैं शेयर कर दूंगा। ठीक है, हाँ, अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023 में महिला एकल का खिताब किसने जीता? आंसर, महिला एकल का खिताब वर्ल्ड सॉरी राष्ट्रीय बैडमिंटन चैंपियनशिप में दोस्तों किनके द्वारा जीता गया? और यहां पर सभी ने आंसर अनमोल खरब फिलहाल ऑप्शन नंबर सी ही आंसर दिया है। वसुधा राज, बंसल जी, कप्तान, खुशी, किरण, मोहित, सोनू, इन सभी ने आंसर दिया है। चलिए क्या आंसर हो जाएगा? Option number C is the correct answer. दोस्तों याद रखना इसमें अनमोल खरब की फोटो भी आपको यहां पर देखने को मिल रही है। और पुरुष एकल का खिताब दोस्तों यहां पर चिराग सेन के द्वारा जीता गया है, याद रखना इंपॉर्टेंट नाम है। और प्रिया देवी श्रुति मिश्रा ने दोस्तों महिला युगल का जो खिताब है वुमेन डबल का, ये खिताब इनके द्वारा जीता गया है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, चेन्नई ग्रैंड मास्टर 2023 का खिताब किनके द्वारा जीता गया है? यहां पर डी गुकेश हैं, विदित गुजराती हैं, अर्जुन एरिगेसी और आर प्रज्ञानंदा का नाम आता है। फटाफट बताओ भैया इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, फटाफट आंसर दो। चलिए चलिए सभी लोगों ने आंसर मैक्सिमम स्टूडेंट ने यहां पर दिया है डी गुकेश, क्या यही आंसर आ रहा है? ठीक है, डी गुकेश का आंसर आ गया। तो दोस्तों यदि मैं चेन्नई ग्रैंड मास्टर की बात करता हूं तो इसका खिताब फिलहाल डी गुकेश के द्वारा जीता गया है। और यह टूर्नामेंट में दोस्तों अर्जुन जो एरिगेसी, इन्होंने दूसरा स्थान इनको हासिल हुआ है। बिल्कुल सही आंसर है दोस्तों अर्जुन गुकेश दोस्तों इस प्रतियोगिता में 7 में से 4.5 अंक इनके द्वारा हासिल किए गए हैं। चलिए अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं एक बिल की जो काफी ज्यादा चर्चा में रहा, जिसका नाम है टेलीकॉम बिल।
क्या नाम है? टेलीकॉम बिल, या फिर इसी को हम टेलीकम्युनिकेशन बिल के नाम से जानते हैं, दूरसंचार विधेयक के नाम से हम इसको जानते हैं। दोस्तों यदि मैं बात करता हूं तो 138 साल पुराना जो कानून था, विधेयक बिल था, या मैं अधिनियम की बात करूं तो उसमें नाम आता है टेलीग्राफ बिल का। लेकिन अब इसके स्थान पर किसका नाम देखने को मिलेगा? तो अब हमें टेलीकॉम बिल का नाम देखने को मिलता है। क्या कुछ यहां पर हाईलाइट है, जरा एक बार फटाफट यहां समझ लेते हैं। समझ लें भैया, ओके समझिएगा। दोस्तों टेलीकॉम बिल की यदि हम बात करें तो इसको 2023 को राज्यसभा से मंजूरी भी मिल गई है और ये टेलीग्राफ जो एक्ट है, याद रखना 1885, उसके स्थान ये लेने वाला है टेलीकॉम बिल, ठीक है, उसका ये स्थान लेने वाला है। या मैं दोस्तों यहां पर इंडियन वायरलेस टेलीग्राफी एक्ट की बात करता हूं 1933 का, या टेलीग्राफ वायर्स एक्ट 1950 की बात करेंगे तो उसका स्थान लेगा टेलीकॉम बिल। अब इस टेलीकॉम बिल में क्या-क्या कुछ नया देखने को मिलेगा तो एक बार समझिएगा। यदि कोई व्यक्ति सिम कार्ड फ्रॉड लेता है, सिम कार्ड का फ्रॉड करता है, तो उसको 3 साल की जेल है और 50 लाख रुपए का जुर्माना भी लग सकता है। तो आप देख रहे हैं दोस्तों ये अधिनियम काफी ज्यादा स्ट्रिक्ट है। क्लियर नहीं दिख रहा? बिल्कुल दिख रहा है क्लियर। चलिए तो दोस्तों यहां पर बात करेंगे सिम कार्ड यदि फ्रॉड होता है तो उस केस में तीन साल की जेल और पचास लाख रुपए का जुर्माना भी आपको देखने को मिल सकता है। काफी सख्त प्रावधान यहां पर किए गए। सिम कार्ड फ्रॉड की बात यदि हम करेंगे या इसके कोई सिम कार्ड को दोस्तों है ना बेचता है या खरीदता है, फ्रॉड तरीके से करता है वो, तो इस केस में भी दोस्तों यहां पर तीन साल की जेल और पचास लाख का जुर्माना आपको देखने को यहां पर मिल जाएगा। यानी अब यदि सिम आपको खरीदनी है तो आपकी आईडी से ही सिम होनी चाहिए, आपका बायोमेट्रिक लगेगा तभी आपको सिम मिलेगी। तो कितने स्टूडेंट इस क्लास में ऐसे हैं भैया जो दूसरे की आईडी से सिम चला रहे हैं, है ना? ऐसे काम बिल्कुल मत करना, अपनी ही जो आईडी है, आधार कार्ड है, उसकी ही बायोमेट्रिक से आप लोग सिम खरीदिएगा। चलिए इसके बाद दोस्तों यदि हम बात करेंगे तो यहां पर अगला नाम आता है कि सिम की यदि क्लोन करते हैं, सिम की कॉपी करते हैं, तो वो भी क्राइम में अब शामिल किया गया है। ठीक है, क्या क्या चीजें हैं जरा समझिएगा। तो सिम कार्ड दोस्तों क्लोन करने पर या किसी और के सिम कार्ड का दुरुपयोग करना अब दंडनीय अपराध की श्रेणी में आएगा। और देश में इस तरीके से दोस्तों बहुत सारे मामले देखने को मिलते हैं जिसके माध्यम से खाते से पैसे निकाल दिए जाते हैं। बात समझ में आ रही है, इस तरह के केसेस भी बहुत ज्यादा भारत में देखने को मिले हैं। और लाइसेंस रिटर्न करने के लिए भी एक नया कानून यहाँ पर शामिल किया गया है, जिसके अंतर्गत दोस्तों जो टेलीकॉम लाइसेंस की बात करेंगे तो उसको लेकर प्रावधान है कि यदि कोई कंपनी लाइसेंस वापस करती है, सरेंडर करती है, तो उसको लाइसेंस की जो फीस है वो वापस कर दी जाएगी। और जुर्माने की राशि में दोस्तों जो टेलीकॉम कंपनी है उनके फिलहाल यहाँ पर एक राहत देखने को मिलती है कि जब जुर्माना धनराशि आपकी पांच करोड़ थी, यहाँ पर पांच करोड़ कर दी गई है। पहले कितनी थी? पहले ये पचास करोड़ थी, तो पचास करोड़ से अब ये धनराशि जुर्माने की टेलीकॉम कंपनी की कितनी कर दी गई है? तो ये पांच करोड़ कर दी गई है। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों आप सभी के सामने ये रहा कि हाल ही में मध्य प्रदेश की सोलहवीं विधानसभा का नेता प्रतिपक्ष किसे बनाया गया है? फटाफट आंसर दीजिएगा। तो विकल्प हैं जीतू पटवारी, गोविंद सिंह, उमंग सिंघार या कमलनाथ जी। क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर? मध्य प्रदेश सोलहवीं विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष के तौर पे किनका नाम देखने को भैया मिलता है? तो आंसर दे देना। यहां पर मैक्सिमम स्टूडेंट ने आंसर उमंग सिंघार ही दिया, यानी option number C is the correct answer. तो मध्य प्रदेश की सोलहवीं विधानसभा में दोस्तों नेता प्रतिपक्ष में उमंग सिंघार का नाम देखने को मिलता है और हेमंत जो कटारे जी हैं इनको उपनेता प्रतिपक्ष बनाया गया है। तो दो नाम याद हो जाते हैं, उमंग सिंघार और दूसरा नाम आपका हेमंत कटारे का यहां पर देखने को मिल जाता है। तो मध्य प्रदेश की पंद्रहवीं विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष के तौर पे दोस्तों यहां पर नाम किसका देखने को मिलता था? गोविंद सिंह का नाम था। लेकिन अब सोलहवीं में दोस्तों किनका नाम आ गया? तो अब यहां पर नाम आपका उमंग सिंघार का देखने को मिल जाता है। जबकि मध्य प्रदेश की दोस्तों सोलहवीं विधानसभा के विधानसभा अध्यक्ष के तौर पे किनका नाम आता है? नरेंद्र सिंह तोमर का नाम आपको देखने को मिल जाता है। तो ये भी डेटा आपके लिए एक इंपॉर्टेंट फैक्ट देखने को मिल जाता है। ठीक है, चलिए मध्य प्रदेश सोलहवीं विधानसभा में दोस्तों प्रोटेम स्पीकर की नियुक्ति किनको की गई थी? तो यहां पर वरिष्ठ है ना, वरिष्ठ विधायक के तौर पे गोपाल भार्गव का नाम देखने को मिल जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन। ठीक है, थोड़ा सेशन आज का थोड़ा दोस्तों अभी दस पंद्रह मिनट और भी रहेगा क्योंकि हम weekly current affairs डिस्कस कर रहे हैं। तो जिनकी नौ बजे क्लास है वो वहां पर शिफ्ट हो सकते हैं, शिफ्ट हो सकते हैं नौ बजे क्लास में। ये क्लासेस बाद में आप लोग रिकॉर्डेड फॉर्म में भी देख सकते हैं। चलिए तो फिलहाल अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश कांग्रेस ने अपना प्रदेश अध्यक्ष किसे नियुक्त किया है? विकल्प है आपके सामने पंकज उपाध्याय, जीतू पटवारी, हेमंत कटारे और दिनेश गुर्जर। दोस्तों कमलनाथ जी की बात करते हैं तो कमलनाथ के स्थान पर फिलहाल ये जिम्मेदारी अब किनको सौंपी गई है? तो ये जिम्मेदारी जीतू पटवारी साहब को सौंपी गई है। तो क्या आंसर हो जाएगा इसका? तो यहां पर आंसर हो जाएगा option number B is the correct answer. ठीक है, क्या आंसर हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। सभी ने आंसर बी दिया है। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों हम बात करें तो कांग्रेस कांग्रेस जो है इसमें कमलनाथ के पर्टिकुलर प्रदेश अध्यक्ष पद से यहां पर जाने के बाद में फिलहाल आपका जीतू पटवारी जी हैं जिनको यहां पर प्रदेश अध्यक्ष कांग्रेस का नियुक्त किया गया है। और ये राऊ विधानसभा सीट से फिलहाल इस साल आपका सोलहवीं विधानसभा का चुनाव हार गए हैं। अभी तक ये आपको विधायक वहां से देखने को मिल जाते हैं, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं भैया।
अगला क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ राज्य विधानसभा का अध्यक्ष किसे चुना गया है? आंसर दीजिएगा भैया, फटाफट आंसर दो। विष्णुदेव साय तो आपको छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री देखने को मिलते हैं, लेकिन यदि मैं छत्तीसगढ़ के विधानसभा अध्यक्ष की बात करूंगा तो इसमें नाम किनका देखने को मिलता है? भूपेश बघेल हैं, रमन सिंह है, शत्रुघ्न सिन्हा है, अशोक गहलोत हैं। तो इसमें दोस्तों यदि मैं फिलहाल बात करूंगा छत्तीसगढ़ के पूर्व मुख्यमंत्री जिनका नाम है रमन सिंह, इन्हीं को दोस्तों फिलहाल है ना क्या चुना गया है? छत्तीसगढ़ राज्य का विधानसभा अध्यक्ष के तौर पे चुना गया, यानी B is the correct answer. आप इनकी फोटो भी लेफ्ट हैंड साइड में देख पा रहे हैं। ये हैं दोस्तों रमन सिंह। कौन है ये? रमन सिंह है, पूर्व मुख्यमंत्री छत्तीसगढ़। ठीक है, चलिए आगे बढ़े, बहुत शानदार, वेरी गुड। चलिए तो ये इंपॉर्टेंट आपको यहाँ पर न्यूज देखने को मिलती है। और मुख्यमंत्री कौन है दोस्तों? तो विष्णुदेव साय, इनका नाम भी आपको देखने को यहाँ पर मिल जाता है। ये डेटा आप सभी लोग यहाँ पर याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों, हाल ही में राष्ट्रीय महिला आयोग की किस पूर्व अध्यक्ष का निधन हो गया है, जो कि दोस्तों क्या थी? तो ये आपकी national commission, commission for women है ना के चेयरपर्सन के तौर पे देखने को मिलती थी। इनका नाम क्या है आप मुझे बताइएगा। राष्ट्रीय महिला आयोग की कौन है पूर्व अध्यक्ष जिनका हाल ही में निधन हो गया? मोहिनी गिरी है, गिरजा व्यास हैं, ललिता कुमार मंगलम है या डॉक्टर पूर्णिमा आडवाणी जी हैं। क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर? चलिए सभी लोगों ने आंसर यहां पर फिलहाल ऑप्शन नंबर ए दिया है, वी मोहिनी गिरी, जो कि राष्ट्रीय महिला आयोग की पूर्व अध्यक्ष रह चुकी हैं। ये डेटा आप याद रखिएगा दोस्तों। और इनका छियासी वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया और इनको पद्म भूषण से भी सम्मानित किया जा चुका है। और ये मोहिनी गिरी दोस्तों 1995 से 98 तक राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष के पद पर ये कार्य कर चुकी हैं। और यह पूर्व राष्ट्रपति वीवी गिरी की कौन है? डॉटर इन लॉ है, ठीक है, डॉटर इन लॉ, ठीक है। चलिए ये याद रखना 2007 में इनको पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट की बात करें तो जो राष्ट्रीय महिला आयोग है इसकी स्थापना कब हुई थी? 1992 में हुई थी, क्योंकि इसका महिला आयोग जो अधिनियम है वो 1990 में आया था, जिसके तहत दोस्तों स्थापना की गई थी राष्ट्रीय महिला आयोग की। ये डेटा भी आप सभी लोग यहाँ पर याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट नाम आपको देखने को ये मिल जाता है। और पहला जो आयोग है दोस्तों 31 जनवरी उन्नीस सौ बानवे को जयंती पटनायक की अध्यक्षता में ये गठित किया गया था। क्लियर हो गई बात? हाँ। और पहले पुरुष सदस्य के तौर पे दोस्तों आलोक रावत का नाम यहाँ पर देखने को मिल जाता है, जो कि राष्ट्रीय महिला आयोग के पहले पुरुष सदस्य के तौर पे देखने को मिल जाते हैं। जबकि रेखा शर्मा की बात करें दोस्तों तो रेखा जो शर्मा जी हैं ये राष्ट्रीय महिला आयोग की वर्तमान अध्यक्ष हैं। तो ये डेटा भी आप यहाँ पर याद कर सकते हैं, ठीक है, वीवी गिरी जी की डॉटर इन लॉ।
चलिए अगला दोस्तों एक लिस्ट आपको दिख रही है कि राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष कौन-कौन रहे हैं। तो पहले नंबर पे जयंती पटनायक जी का नाम आपको देखने को मिल जाता है उन्नीस सौ बानवे से पंचानवे। फिर आपको यहाँ पर वी मोहिनी गिरी का नाम देखने को दूसरी राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष के तौर पे देखने को मिल जाता है, जिनका हाल ही में निधन हो गया है। इस तरीके से विभा जी हैं, फिर इसके बाद पूर्णिमा आडवाणी जी हैं, गिरजा व्यास हैं, ममता शर्मा हैं, और अभी वर्तमान की बात करेंगे दोस्तों तो यहाँ पर रेखा शर्मा जी का नाम आपको देखने को मिल जाता है। और ये एक लिस्ट है राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष की तौर पे शुरुआत से लेकर अभी तक कौन-कौन आपकी इसके अध्यक्ष यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो एक बार भैया फटाफट बता देना, इतनी सी बात समझ में आ गई? हाँ, उठ जाते हो सुबह आठ बजे, सभी लोग नींद खुल जाती है, फटाफट डेटा नोट डाउन कर लेना। चलिए आगे बढ़े भैया। हाँ क्लियर हो गई बात। चलिए अगला क्वेश्चन, मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव जी ने हुकुमचंद मिल के जो मजदूर हैं उनकी बकाया राशि को प्रदान करने का स्वीकृति यहाँ पर प्रदान कर दी गई। और ये जो मिल है हुकुमचंद मिल फिलहाल ये आपको कहाँ पर देखने को मिलेगी? काफी चर्चा का विषय दोस्तों ये टॉपिक रहा है, तो एक बार फटाफट बताइएगा। उज्जैन, रतलाम, इंदौर और मंदसौर। ठीक है, क्या होगा आंसर इसका? तो इस क्वेश्चन का भैया आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी अर्थात इंदौर। और दोस्तों यदि मैं बात करूँगा तो मध्य प्रदेश के इंदौर शहर में करीब तीन दशकों से बंद पड़ी थी हुकुमचंद मिल, जिसके कामगारों को भैया उनका बकाया पैसा नहीं मिला था, है ना, क्योंकि बीच में ही मिल बंद हो गई थी। लेकिन अब मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव के द्वारा जब यहाँ पर दोस्तों मिल मजदूर और उनके परिवारों के लिए पर्टिकुलर चार सौ चौंसठ करोड़ रुपए की राशि की मंजूरी यहाँ पर कर दी गई। एक बहुत बड़ा यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर डिसीजन लिया गया है, क्योंकि जब एक दिसंबर की बात करते हैं तो उच्च न्यायालय, माननीय उच्च न्यायालय के द्वारा जो न्यायमूर्ति सुबोध अभ्यंकर, इनकी एकल पीठ के द्वारा ये आदेश मिला था कि उक्त राशि जो मजदूर हैं उनके खातों में जमा करवा दी जाए। तो इसके बाद में राज्य सरकार ने यह कदम उठाया है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक इस समय चल रहा है दोस्तों। और जो हुकुमचंद मिल है दोस्तों, है ना, ये उन्नीस सौ इक्यानवे में बिना किसी पूर्व सूचना के बंद कर दी गई। तो उस समय दोस्तों यहाँ पर मिल में करीब करीब 6000 श्रमिक आपको देखने को मिलते हैं जो काम करते थे। और इन 30 सालों में मिलके लगभग लगभग 6000 में से 2000 से अधिक मजदूरों की मृत्यु भी हो गई, लेकिन इसके बाद भी बाकी जो मजदूर थे, उनके रिश्तेदार थे, रिलेटिव थे, सिबलिंग थे, उन्होंने केस आगे जारी रखा। यहाँ तक कि दोस्तों इस केस में जो भी आपके लॉयर हैं शामिल थे, जिन्होंने मजदूर हित में काम किया, तो उनको भी लगभग लगभग छह करोड़ से ऊपर की धनराशि प्रदान की गई, क्योंकि उन्होंने काफी समय के साथ साथ जो पैसा था, धनराशि थी, वो अपने तरीके से, अपने तरफ से दोस्तों उन्होंने खर्च किए थे। चलिए फिलहाल जस्टिस यहाँ पर अब मिल चुका है, इन सारे मजदूरों को न्याय मिल गया है। चलिए अगली बात करते हैं दोस्तों ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ दिसंबर, जिसको हम कौन सा डे मनाते हैं, इसको हम गुड गवर्नेंस डे के रूप में मनाते हैं। और 25 दिसंबर को दोस्तों अटल बिहारी वाजपेयी जी का जन्मदिन, जन्म जयंती, ठीक है। हाँ समझ में आ रही बात, good governance day twenty fifth of January. Twenty third of January को कौन सा डे मनाते हैं, ट्वेंटी थर्ड ऑफ जनवरी को सभी लोग फटाफट बताना, तो आंसर हो जाएगा किसान दिवस। किसान दिवस कब मनाया जाता है, ट्वेंटी थर्ड ऑफ दिसंबर। और 22 दिसंबर को कौन सा, सॉरी 22 दिसंबर को ट्वेंटी थर्ड ऑफ दिसंबर। इसके बाद दोस्तों 22 दिसंबर की बात करें तो 22 दिसंबर कौन सा दिवस है, गणित दिवस, रामानुजम की याद में। और किसान दिवस चौधरी चरण सिंह की याद में दोस्तों मनाया जाता है। दोनों डेटा आप यहाँ पर याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए दोस्तों फिलहाल मैं अटल बिहारी वाजपेयी जी का बात करूं तो इनका जन्म ग्वालियर में हुआ था 25 दिसंबर 1924 में। कहाँ हुआ था, तो ग्वालियर में इनका दोस्तों जन्म हुआ था। और 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन के बाद में इन्होंने राजनीति में प्रवेश किया था। इसके अलावा दोस्तों भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष के तौर पे 1980 में इनको चुना गया था और 1996 में दोस्तों ये प्रधानमंत्री के तौर पे इन्होंने बागडोर सौंपी थी, है ना। और तीन बार दोस्तों भारत के प्रधानमंत्री के तौर पे इनका कार्यकाल देखने को मिलता है, जिसमें शुरुआती तौर पे दोस्तों मात्र तेरह दिन के लिए फिलहाल भारत के प्रधानमंत्री बने थे, ठीक है। चलिए ये डेटा याद रखना, ठीक है। इसके बाद में 1998 से दोस्तों ये पूरी तरीके से इनका कार्यकाल देखने को मिलता है और इनके ही कार्यकाल में दोस्तों आपको यहाँ पर कारगिल वॉर देखने को मिलता है, पोखरण न्यूक्लियर जो वेपन टेस्ट हुआ था वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। चलिए भैया अब बात कर लेते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे की। क्वेश्चन ऑफ द डे में आपका पहला क्वेश्चन आज का ये रहा कि हाल ही में मौलाना अबुल कलाम आजाद जो ट्रॉफी है ये किसको दी जाएगी, है ना, किस यूनिवर्सिटी को प्रदान की जाएगी। गुरु नानक देव सिंह यहाँ पर विश्वविद्यालय है, ठीक है, लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी, कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय, इन सभी का आंसर आप क्लास के बाद में यूट्यूब में कमेंट सेक्शन पे दीजिएगा। चलिए इसके अलावा दोस्तों हम बात करेंगे दूसरा क्वेश्चन है, हाल ही में मध्य प्रदेश में जल महोत्सव का आठवां जो एडिशन है ये आयोजित हुआ और इसका आयोजन किस शहर में किया जा रहा है। ये दूसरा क्वेश्चन है, भोपाल, नर्मदापुरम, खंडवा जबलपुर। और तीसरा क्वेश्चन दोस्तों, हाल ही में नईम सैयद जी का निधन हो गया, इनका संबंध किस क्षेत्र से है? पत्रकार, राजनेता, अभिनेता, व्यवसाय। ये क्वेश्चन भी मैंने ऑलरेडी लास्ट क्लास में आपसे डिस्कस किया हुआ है। इसके अलावा अगला क्वेश्चन दोस्तों कि मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा जो क्रिकेट स्टेडियम है ये कहां पर तैयार किया जा रहा है? इंदौर, भोपाल, रीवा और ग्वालियर। चार विकल्प इसमें आपके सामने दिख रहे हैं। और पांचवा क्वेश्चन दोस्तों कि हाल ही में नेशनल क्राइम जो रिपोर्ट जारी की गई उसके अनुसार दहेज हत्या के मामले में मध्य प्रदेश का कौन सा जिला पहले स्थान पर हमें देखने को मिला? भोपाल, ग्वालियर, भिंड और दतिया। ये हमारे दोस्तों आज के क्वेश्चन ऑफ द डे हैं। और आज की क्लास में दोस्तों हमने weekly current affairs पर चर्चा की है, जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट थे ये हमने आज की क्लास में यहाँ पर डिस्कस किए। समझ में आ गई बात? चलिए इसकी पीडीएफ मैं आपको शेयर कर दूंगा। और दोस्तों एक स्टूडेंट है जिसका कल मेरे पास मैसेज आया था, पूजा शर्मा का, और उन्होंने एक लाइन शेयर की थी मुझे, है ना। मैं चाहता हूं लास्ट में आपको लाइन जरूर शेयर करता जाऊं, क्योंकि उन्होंने बोला कि इस प्रीलिम्स में सर मेरा स्कोर थोड़ा कम हो पाया क्योंकि मेरी भी कुछ कमियां थी, कुछ चीज़ें थी जिसकी वजह से हो सकता है मेरा स्कोर नहीं अच्छा हो पाया। तो उन्होंने एक लाइन शेयर की थी, मुझे बहुत अच्छी लगी, तो मैं आपको शेयर कर देता हूँ। लाइन कुछ इस तरीके से थी कि सपनों को पूरा करने की कोशिश में, सपनों को पूरा करने की कोशिश में खूब करती हूँ, पढ़ने का मन तो नहीं करता। सपनों को पूरा करने की कोशिश तो मैं खूब करती हूँ, लेकिन पढ़ने का मन तो नहीं करता, फिर भी मैं खूब पढ़ती हूँ। लाइन सुनिएगा दोस्तों, सपनों को पूरा करने की कोशिश मैं खूब करती हूँ, पढ़ने का मन तो नहीं करता, फिर भी मैं खूब पढ़ती हूँ। जानती हूँ कि और कोई चारा नहीं है, जानती हूं कि और कोई चारा नहीं है, यही बस यही सहारा है, यही बस यही सहारा है। आज यह भले कष्ट ही लगे, आज यह भले कष्ट ही लगे, लेकिन कल सुनहरा भविष्य हमारा है, कल सुनहरा भविष्य हमारा है। बहुत अच्छी पंक्ति है उनके द्वारा। और उन्होंने ये भी बोला था कि सर प्रयास हमारा जारी, क्योंकि मैंने भी समझाया था कि कोई दिक्कत नहीं, यदि दो तीन नंबर कम हो रहे हैं तो उनको आपको इंप्रूव करना है, आगे आप उससे दो तीन नंबर की जगह आप डायरेक्ट पंद्रह से बीस नंबर स्कोर आप प्लस करके चलिए। तो ये सारे एक मोटिवेशन है जो स्टूडेंट से भी कई बार हमें मिलते हैं, प्रेरणा मिलती है कि भैया स्टूडेंट बिल्कुल कर रहे हैं चीजें, मेहनत कर रहे हैं, तो इसलिए भैया पढ़ते रहो, मेहनत करते रहो। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, अपना ख्याल रखिएगा, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। जय हिंद, thanks guys.